स्वागत है आप सभी का Scope360 चैनल पर। यदि आप इस साल इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है। जी हाँ, allahabaduniversityentranceexam 2022 का फॉर्म जो है वो आ गया है। यूनिवर्सिटी ने खुद बताया है, तो इसे मैं यहाँ पर आपको यूनिवर्सिटी ने क्या बताया और क्या बोला है इसके बारे में, ये बात आप सबको यहाँ पर बताने जा रहा हूँ। उससे पहले मैं आप सबको बता दूँ, यदि आप इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से रिलेटेड कोई भी जानकारी ज-, चाहते हैं तो आप वीडियो में कमेंट भी कर सकते हैं और साथ ही साथ चैनल सब्सक्राइब करके हमारे चैनल द्वारा इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से रिलेटेड जो भी वीडियो अपलोड होती है उसका जो आप जो है, अ, लाभ ले सकते हैं। देखिए, ये जो यहाँ पर आर्टिकल आप सबके सामने दिख रहा है ये इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट से निकाला गया है। कहाँ से निकाला गया? इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट से निकाला गया है। आप भी जाकर देख सकते हैं। मैं पूरी बात यहाँ पर आप सबको पढ़कर सुनाने की कोशिश करूँगा। लिखा है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा वित्त पोषित सभी केंद्रीय विश्वविद्यालय में शैक्षणिक सत्र सन 2022-23 के स्नातक कार्यक्रमों में प्रवेश के लिए विश्वविद्यालय संयुक्त परीक्षा, जिसे पहले सी यू सी टी बोलते थे, अब सी यू ई टी बोलते हैं। सी यू ई टी राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी एन टी ए द्वारा हिंदी, मराठी, गुजराती, तमिल, तेलुगु, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, उर्दू, असमिया, बंगाली, पंजाबी, उड़िया और अंग्रेजी सहित 13 भाषाओं में आयोजित की जाएगी। सी यू ई टी को राज्य निजी मानित विश्वविद्यालय द्वारा भी अपनाया जा सकता है। अब सी यू ई टी की सारी जानकारी यहाँ पर ये लिखा है कि इसके ज़रिए आप यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। और ये अप्रैल के पहले सप्ताह से फॉर्म उपलब्ध होगा। मतलब हमने एक वीडियो बनाया था, उसमें साफ-साफ लिखा है कि कितने अप्रैल से फॉर्म भरा जाएगा। 2 अप्रैल से मतलब कि जो है आपका सी यू ई टी का फॉर्म भरा जाएगा। या आप जो है बिना C U E T, C U E T का फॉर्म भरे बगैर, बहुत ध्यान सुनिए, बिना सी यू ई टी का फॉर्म भरे बगैर आप इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का फॉर्म नहीं भर सकते। और ध्यान दीजिए, आप इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में एडमिशन भी नहीं ले सकते। यदि आपको इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है तो आपको कौन सा फॉर्म भरना पड़ेगा? C U E T. C U E T पर हमने काफ़ी वीडियोस बनाई हैं। यदि आपको और डाउट है तो कमेंट करिए, मैं आपके डाउट पर जो है अगला वीडियो कल सुबह आपको दे दूंगा, ठीक है। तो सी यू ई टी का जो फॉर्म का डेट है वो 2 अप्रैल से लेकर कब तक है? 30 अप्रैल तक है। इस बात का विशेष ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अभी इलाहाबाद यूनिवर्सिटी ने जो है, आ, वो आज या कल तक जो है अपनी नोटिस जारी कर देगी कि वो क्या मतलब कि फॉर्म अपना कब से मतलब कि अप्लाई करवाएगी। लेकिन सी यू ई टी का जो है फॉर्म 2 अप्रैल से भरा जाएगा। तो जाहिर सी बात है उसी के साथ सारी यूनिवर्सिटी का भरा जाएगा। आप सी यू ई टी के ज़रिए देश की किसी भी यूनिवर्सिटी में जो है अपना एडमिशन ले सकते हैं जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। शायद एक ऑप्शन यहाँ पर यह भी हो सकता है कि सी यू ई टी जो है जो फॉर्म भरने के लिए मतलब कि अपना फॉर्म देगी, उसमें ही शायद मतलब यूनिवर्सिटी का ऑप्शन दे दे कि आप कितनी यूनिवर्सिटी में जा, जा, जाना चाहते हैं। तो मुझे लग रहा है ऐसा ही कुछ होने वाला है। जो भी होगा आपको वीडियो के माध्यम से मैं अपडेट करता रहूँगा। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।